हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विजया और आप देख रहे हो Vijaya's creative garden. Friends, आज जो है हम आपसे बात करेंगे इस Mirabilis के बारे में। हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि इसमें कब फ्लावरिंग होती है, इसको किस तरीके से आप तीन ढंग से ग्रो किया जा सकता है, किस ढंग से ग्रो किया जाता है, इसमें जो है कैसे देखभाल करें इसकी कि प्लांट भी हेल्दी रहे और फ्लावर भी रहे और नेक्स्ट ईयर भी प्लांट आपका चलता रहे। पूरी जानकारी हम आपको इसी वीडियो में देंगे। Mirabilis को जो है इसके और भी नाम है, जैसे कि Gul Abbas भी बोलते हैं, साथ में four O clock भी बोलते हैं। four O clock इसलिए बोलते हैं क्योंकि शाम के समय ही इसके फूल खिलते हैं और सुबह जो है आठ नौ बजे तक फूल इसके बंद हो जाते हैं। तो आपको खिले हुए फूल देखने हैं तो या तो आप शाम के समय देखो या फिर सुबह के समय देखो, तब आपको दिखेंगे, बहुत सुंदर लगते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, इसमें जो है फ्लावरिंग सीज़न जो होता है ये गर्मी से शुरू हो जाता है, अप्रैल से चलता रहता है, फ्लावर्स आते रहते हैं। लेकिन जैसे ही बरसात का समय आता है इसमें ज़बरदस्त फ्लावरिंग होती है। ये फ्लावरिंग करता रहेगा। ठंडक जैसे जैसे बढ़ेगी फ्लावर्स इसके कम होंगे। जब हम लोग के यहाँ कड़ाके की ठंडक पड़ने लगती है, स्पेशली दिसंबर के समय, तो प्लांट ये अपने आप ही मरने लगता है, इसकी जो टहनियाँ हैं टूटने लगती हैं। लेकिन तब आप घबराना नहीं, क्योंकि ये प्लांट जो है ऊपर से तो टूट जाएगा लेकिन ख़त्म भी हो जाएगा, लेकिन नीचे जो है प्लांट की जड़ों के पास से इसके बड़े बड़े से ट्यूबर्स रहते हैं। प्लांट के साइज़ के हिसाब से बड़ा प्लांट है तो बड़े ट्यूबर्स रहेंगे। तो उन ट्यूबर्स को आप चाहो तो वैसे ही पड़ा रहने दो या फिर मतलब पड़ा रहने दो, जब अगला सीज़न आएगा फरवरी मार्च, तो उसमें से नए नए फिर से प्लांट निकल आएंगे। साथ में इसमें जैसे जैसे अभी ठंडक बढ़ेगी तो उसमें बीज बनने लगते हैं, स्पेशली नवंबर के समय इसमें बीज खूब सारे बन जाएंगे। शुरू में वो बीज गोल गोल हरे रंग के रहते हैं, बाद में काले काले हो जाते हैं, काले होके झड़ने लगते हैं। तो आप उनको भी लगा सकते हो, ग्रो हो जाएंगे। हमने जो था बीज ला करके अपने इस टब में लगा रखा था, इसमें ऐसी ही फालतू मिट्टी पड़ी हुई थी, कचड़े वचड़े सभी में, तो मैंने ऐसे ही बीज डाल दिया था। और ये आप विश्वास नहीं मानोगे, तीन साल से ये अपने आप ही इसी टब में ग्रो हो रहा है। ये टब में ज़रा सा भी छूऊंगी हिलाऊंगी तो ये पूरा टूट जाएगा, क्योंकि प्लास्टिक बिल्कुल बुरी तरह से गली, गली हुई है इसकी। और जो अंदर आपको पॉलीथिन दिख रहे हैं ना, उसमें मैंने जो था येलो कलर की जो फूल दिख रहे हैं आपको, उसकी उसको कटिंग से ला करके उन पॉलीथिन में वहाँ पर लगा के रखा था लास्ट ईयर, अब की नहीं लास्ट ईयर रख करके मैं भूल गई थी। और इन्हीं की छाया में वो जो कटिंग थी मेरी अपनी बढ़ती रही थी और उसकी जड़ें जो थी निकल करके मिट्टी में चली गई, ये वहीं पर ग्रो हो गई कटिंग। इसके बाद वो मैंने बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करा, हमने कहा चलो रहने दो, क्योंकि ये प्लांट जो है बहुत ही इजी टू ग्रो है, बिना केयर के ही इतना चल रहा है। इसको जब भी आप लगाओ तो हमेशा जो है फुल सनलाइट में ही लगाना, इसको रखना। हमारे यहाँ तो दिन भर की रोशनी लगती है, आप कम से कम चार घंटे की सूरज की रोशनी इसको ज़रूर मिलनी चाहिए, उससे कम में मत फ्लावरिंग नहीं करेगा।
इसको जो है गमले में भी लगाते हैं। गमले में लगाइएगा तो चार इंच कम से सॉरी सेवन इंचेस का गमला लगाइए, अधिक से अधिक टेन इंचेस का, उससे बड़ा लगाने की ज़रूरत नहीं है, उतने में ही ग्रो हो जाता है। इसको बहुत लोग जो है ना वो उसके हेज के रूप में भी लगाते हैं। जैसे लॉन होता है ना, लॉन में चारों तरफ हेज लगती है, उसके रूप में भी लगाते हैं, क्योंकि इसकी जो पत्तियां होती हैं वो बकरी या फिर गाय कोई नहीं खाती हैं, बिल्कुल नहीं खाती हैं इसकी पत्तियों को, तो ये बड़ा ही आइडियल रहता है। ये वाला जो पिंक वाला है, इसके बीज जो थे हम कहीं से हेज से ही निकाल के लाए थे, और ये येलो वाले को तो मैंने कटिंग से ग्रो किया था। तो इसके आप कटिंग से भी लगता है, बीज से भी लगता है, साथ में बल्ब से भी ये ग्रो हो जाता है, सभी ढंग से हो जाता है। इसको आपने केवल एक बार अपने गार्डन में लगा दिया तो ये आपके गार्डन से ज़िंदगी भर नहीं जाएगा, इस बात की मेरी गारंटी है। दूसरे नंबर में बारी आती है ये पानी की। इसकी तो पानी इसको अधिक भी पड़ जाता है, ये माफ़ कर देता है, कोई ख़राब नहीं होता है प्लांट ये, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा क्योंकि जो बल्ब वाले पौधे होते हैं फिर बल्ब अंदर से गलने लग जाती है। तो मिट्टी इसकी मॉइस्ट रखिएगा आप, जब भी है हर टाइम मॉइस्ट रहे, अच्छा रहेगी, सूखने ना पाए ज़्यादा। और धोखे से कभी आप अगर एक दो दिन भूल गए पानी डालना तो प्लांट जो है सूखा सूखा सा हो जाता है, लटकी लटकी पत्तियां हो जाती हैं, लेकिन बाद में फिर से ठीक हो जाता है। तो ये कोई मतलब उसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। इसके बाद दोस्तों इसके fertilizer की रिक्वायरमेंट बहुत बड़ी वो नहीं है, क्योंकि ये तो मैंने जब इस टब में लगाया था तो इसमें तो कूड़ा सब पड़ा था, गार्डन का वेस्ट पड़ा था, उसी में मैंने बो दिया था, तभी उसी में चल रहा है। अलग से मैं इसमें कोई fertilizer नहीं डालती हूँ। हाँ, कभी मैंने अपने सभी पौधों में से कोई लिक्विड fertilizer डाला, चाहे सरसों की खली का, चाहे वर्मी कंपोस्ट का, तो इसमें कभी याद आता है तो डाल देते हैं, अदरवाइज़ नहीं डालते हैं। ये क्योंकि ये बिना केयर के ही मेरा चल रहा है और ये बहुत अंदर जा कर के थोड़ा लगा है कि मैं वहाँ तक इसके पास तक पूरा पहुँच नहीं पा रही हूँ। मैं आपको जूम कर करके दिखा रहे हैं, काफ़ी कबाड़ पड़ा हुआ है यहाँ पर मेरे। तो फ्रेंड्स इस तरीके से प्लांट है, इसमें कोई भी कीड़ा मकोड़ा कुछ भी नहीं लगता है। आप जो है इसको रखो बिल्कुल, मतलब ये आइडियल है उन लोगों के लिए जो कि फ्लावर्स का शौक़ तो बहुत रखते हैं लेकिन उनके पास टाइम नहीं है अपने गार्डन को देखभाल करने का। तो ये आप Mirabilis अलग-अलग रंग के लगा सकते हैं। एक तो ये दो तो मेरे ही पास है, इसके अलावा एक वाइट में भी आता है, वाइट में रेड का शेड होता है और भी बहुत सारे रंग आते हैं। तो आपको कहीं से भी मिलता है, आप इसको लगा लो बिना मेहनत के, ये आपके गार्डन में खूब सारे कलर्स ऐड करेंगे। और किसी भी तरीके की मिट्टी में लगा लो, ऐसा नहीं है कि आपको इसको वेल ड्रेन्ड भी मिट्टी चाहिए या कैसी चाहिए, सब तरह की मिट्टी में ये ग्रो हो जाता है। फिर मिलेंगे दोस्तों एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।